हे हेलो स्टुडेंट्स इस वीड़ो में हम बात करेंगे आई सी ए एक एक वेरी अरजेंट न्यूस जो आल सी में स्टुडेंट्स के लिए वेरी वेरी इंपोर्डेंट है अगर आप सभी यूट्यूब चैनल पने हो तो प्लीज चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंजो साइड में वेल एकन और बटन सो प्रेस कर देना ताकि सी में एक्जामनेशन रिगार्डिंग कोई भी इंपोर्डेंट अपडेट अनॉसमेडा नोडिफिकीशन अप मिशना कर पाए अपडेट स्टार्ट करते स्टूडेंट तो ICAI का एक वेरी अरजेट अनॉसमेट वेरी अरजेट न्यूस जो आल सी में इंटर सी में फाइनल स्टूडेंट के लिए ICMI ने एक circular release किया था All CMA students के लिए जिस circular में students एक बात mention की गए थी अगर आप CMA intermediate CMA final का student हो तो आपको students अगर first of all आप CMA intermediate का student हो और आपने provisionally registration किया है provisionally का मतलब होता है SY के base पे, select 14th standard के base पे तो आपको क्या करना है आपको अपना graduation का marksit जो है 31st July 2024 तक submit करना है ICMI को किस तरीके से submit करना है इससे regarding video अल्रेडी बना के रखा हुआ है आप जाए grow knowledge YouTube channel पे search कर लिजिए और second of all अगर आप CMA final का student हो और आपने अपना practical training और IUTP training का जो IUTP for final courses के होते है वो submit नहीं किया है तो again 31st July 2024 last date है अब कुछ students के क्यों ही कुछ आ रहे बहुत जान से सुना कि sir मेरा already IOTP जो training है जो सेकेंड जो मेरा IOTP training है मैंने complete कर रखा है तो मुझे फिर से करना है तो उसका answer है no बट अगर आपने नहीं किया है तो आपको करना compulsory and mandatory है have a great day students may be update आपको समझा कहीं भी कोई भी क्योंड़ी कोई भी doubt आए comment section आपके लिए है और अगर आप सभी YouTube channel पने हो तो please channel को like, subscribe and जो side में bell icon और बटन सो प्रेस कर देना thank you students have a great day